दोस्तों ये कहानी है कैसे लड़के की जो की पड़ाई में एवरेश था दिन पर दोसक सर टाइम पास खरना, मुबाल चलाते रहना उसकी आदत थी घर पर उसकी मां की तबियत भी ठीक नहीं रहती थी और वो ठहरे गरीब परिवार से और घर की हालत बस से वतर थी यानि अगर कोई मेमन आ भी जाए तो उसके बेठाने तक की जग़ा वहाँ नहीं होती थी एक बार उसका दोस्त उसे बुलाने के लिए आया कि चल कहीं चलते हैं तो वो दोस्त पहली बार उसके घर पर आया था तो घर के हालत को दिक्कर दंग रहे गया तो उसने पूछा क्या तू यहाँ पर रहता है बोले हाँ मैं यहाँ पर रहता हूँ क्या यह तेरा गर है बोला हाँ यह मेरा गर है भई बोला तू एसे हालत तुमें रहता है वो बोला हा मैं इसे हाला तुम ही रहता हूँ क्यों क्या हुआ थोरी देर तक तो उसका दोस्त चुप बेटा रहा लेकिन फिर वो बोला वा वा मेरे दोस्त वा तेरी घर की हाला बस से बत्तर है मा घर पर बीमार पड़ी हुई है पापा दिन रात काम करके थोरा सा पेसा जुटा पाते हैं और उससे घर खर्चे चलाते हैं और तु दिन पर मुबाइल चलाते रहता है दिन पर दोस्त वक्सा टाइम पास करता है तुझे अपने करियर की कोई चिंता नहीं और तेरे घर के आलाद बस से बतर हो चुकी है तो एक बात बता किसको दोखा दे रहा है अपने आपको अपने माबापको किसको दोखा दे रहा है उसके दोस्त ने कहा तू चल मेरे साथ उबला कहा चलना है नहीं तू चल मेरे साथ तो उसका दोस्त उसे वहाँ ले गया जहाँ पर उसके पापा काम करते थे उसके पापा एक फैक्टरी में मजदूर थे वो वहाँ पर बेटे हो थे पशीने से तर बतर होकर हालत बस से बतर हो चुकीती शरीर में पेन हो रहा था और उनके पास में उनीकी फैक्टरी का एक मज्डूर और बेटा था और वो उनसे कुछ कह रहे थे और वो कहरे थे कि यार मेरी पदनी घरवर बिमार है इलाज कराने के लिए पेशे भी नहीं है मैं तिन रात मेनत करके सिर्फ दो वक्त की रोटी चुटा पाता हूँ और उससे सिर्फ घर का खर्च चलता है और कहीं पेशा बची नहीं पाता अभी तो बेटे के स्कूल की फिस भी बढ़नी है देख, देख कैसे जीते हैं तेरे पापा तेरे पापा तेर से कितनी उम्मीद लगायों बिठे हैं देख ज़रा एक बार लेकिन क्या तुझे लगता है कि इस तरह से तुनकी उम्मीदों पर खरा उतर पाएगा एक बार तो अपने पापा की हालत को देख की कैसे जीते हैं और एक बार तो अपनी हालत को देख की तू कैसे जीता है वो दो कोड़ी का मुबाइल तेरे पापा से पढ़ करें वो दो खोड़ी की लड़कया चुछ जिन्दगी में सिर्फ कुछ पलों के लिए आती है और फिर चली जाती है वो तेरे पापा से बढ़ करें मैरे थोस्त वाह ये तो सिर्फ कुछ दिनों के लिए आई की और फिर चली जाएगी अरे बदल अपने हालातों को यह सब देखकर और यह सब सुनकर उस लड़के के खून के आँसु टपक गए और उसने उसी वक्त निश्य किया कि जिस फेक्टरी में मेरे पापा काम करते हैं आने वाले पांस साल के अंदर अंदर इससे भी पड़ी फेक्टरी का में मालिक बन कर दिखाऊंगा और उसके अंदर से चीख उठी थी कि मुझे एक कमपनी का मालिक बनना है एक बहुत बड़ी कमपनी का मालिक बनना है नोकर नहीं बनना है और जैसे ही उसके अंदर से ये चीख निकली, वो तिन के लगा तारद 30 गंटे पढ़ने लगा उसके दिमाग में सिर्फ एक ही लक्ष, कि बहुत बड़ी कंपनी का मुझे मालिक बनना है और उसके लिए मुझे क्या करना होगा, उसके लिए मुझे पढ़ना होगा और मैं पढ़ूंगा, कोई माई का लाल इसा नहीं है, जो मुझे रोख सकता है पढ़ने से और आखरी के सिर्फ एक महीने में पढ़कर, पुरे स्टेट में टॉप करकर दिखाया सब लोग हैरान हो गए, कि ये कैसे हो गया सब की आँके फटी की फटी रह गई, सब लोग दंग रह गए, कि how is this possible जब उसका इंटर्व्यू हुआ और उससे पूछा गया, कि ये सब कैसे हुआ तब उसने का, कि मुझे जिन्दगी में कुछ नहीं चाहिए, मुझे तो सिर्फ अपने पापा के सपनों को पूरा करना है मेरे पापा का सपना है, कि जिस फेक्टरी में वो काम करते हैं, उससे भी बड़ी फेक्टरी का एक दिम में मालिक बन कर दिखाओं सिर्फ इसी सपने को लेकर में इतना पढ़ पाया और अपने प्रदेश में फस्ट आ पाया दोस्तों हो सकता है कि आप इस कहानी की शुरुवती पार्ट को अपने आप से रिलेट कर पाओ इंडिया में मेकजिमम लोग या तो मिडिल क्लास फेमिली से बिलोंग करते हैं या फिर पूर फेमिली से बिलोंग करते हैं हर बच्चे को अपा बहुती संगर्श करके उसे पढ़ाते हैं हो सकता है आपके घर की भी यही हालत हो उस कहानी में उस लड़के ने reality को accept करा और अपने हालातों को बदल दिया लेकिन क्या आप reality को accept करते हो क्या आप अपने सच को देख पाते हो अपने हालातों को देख पाते हो अपने आपको देख पाते हो कि आप क्या कर रहे हो और आपको क्या करना चाहिए वो लड़का तो बहुत बड़ी कंपनी का माली भी बन गया लेकिन क्या ग्यारंटी है कि आप भी अपने पापा के सपनों को सच कर पाओ क्या ग्यारंटी है कि आप भी अपने हालातों को बदल पाओ ग्यारंटी है मेरे दोस्त ग्यारंटी है, जब आपके अंदर से एक चीक उटकर आए, आपके अंदर से एक आवाज उटकर आए, कि मुझे पढ़ना है, और सिर्फ इसलिए पढ़ना है, कि मैं अपने हालातों पदल पाओ, और जिस दिन जिस दिन आपके अंदर से यह आ गया ना, कि सच कर दोगे बस जर्वत है तो एक अंदर से आवाज की दोस्तों बहाने बनाने से कुछ नहीं होगा बहाने तो हर कोई बनाता है हर वो इंसान बनाता है जो कायर होता है मेरा मन नहीं लगता मुझे आलस आ रहे हैं मुझे मेस से टफ लगता है मुझे साइंस टफ लगता है वो जो ना करने वाला है ना, वो छोटी सी मुसीवत आने पर रुख जाएगा, बहाने बनाने में उसका कोई record नहीं, उसे दिन भर आला साते रहेंगे, उसके अंदर की energy बाहर उठी नहीं पाएगी.